तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपके अपने YouTube channel super free dish में। तो आज मैंने कुछ स्टैंड में फिर बदलाव किया दोस्तों, क्योंकि जो मैंने पुराना स्टैंड बनवाया था वो स्टैंड मेरे को मज़ा नहीं आई, क्योंकि वो स्टैंड में मेरे को डिश गिरने की हमेशा शंका बनी रहती थी। तो इसलिए मैंने आज फिर अपना जो छः फीट का प्राइम फोकस का स्टैंड था उसे मैंने फिर मॉडिफाइड करवाया, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। और मैं पहले जो स्टैंड बनवाया था दोस्तों वो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह बनवाया था। तो ये देख सकते हैं जो सॉलिड की डिश में अपन को नीचे वाली रिंग रहती है उसी पर मैंने कुछ इस तरह से बिल्डिंग करवा के और उसे पाइप खड़ा करवा के और नीचे वाला स्टैंड बनवाया था, देख सकते हैं। तो ये सभी कंप्लीट होकर कुछ इस तरह अपना स्टैंड बना था छः फीट प्राइम फोकस डिश का। और रंग पेंट करने के बाद ये बहुत बढ़िया दिख रहा था, देख सकते हैं। लेकिन इस स्टैंड का जो नीचे वाला हिस्सा रहता है दोस्तों, जहां अपन पत्थर रख के दबाते हैं, वहां उतना यहाँ वहाँ साइड में जगह नहीं रहती कि अपन अधिक पत्थर रख के दबा सकें, तो जिससे डिश गिरने की संभावना बनी रहती। तो देख सकते हैं मैंने डिश निकाल करके और इस कटर मशीन के सहायता से मैंने जो बिल्डिंग करवाया था वो सभी बिल्डिंग काट के किनारे कर दिया, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। और उसे अपना पाइप जो था उसको मैंने बाहर कर लिया, देख सकते हैं। और अब अपन चलेंगे मिस्त्री के पास। तो देख सकते हैं मैंने कुछ लोहा जो है तो कबाड़ से लिया दोस्तों, और से वही जो मैंने पाइप निकाला था उसी पाइप पर मैंने फिर दोबारा खड़ा करके पाइप को खड़ा करवा के और से कुछ इस तरह मैंने फिर स्टैंड बनवाया है नया, देख सकते हैं। और ये स्टैंड काफ़ी मजबूत बनकर तैयार हुआ दोस्तों, क्योंकि इसके चारों तरफ मैंने अच्छा मजबूत वाला एंगल लगवाया है और से इसकी पट्टी भी आप देख सकते हैं एंगल की ही लगाकर ये बिल्डिंग कर रहा है, देख सकते हैं। तो इसको मैं अच्छा मजबूत स्टैंड बनवाऊँ। इस स्टैंड में मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत होने वाली है। आप इसमें कोई भी डिश लगा दें कोई दिक्कत नहीं, आप छः फीट आठ फीट की डिश भी इस पर खड़ी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो मेरा यही कहना है दोस्तों कि आप भी यदि इस तरह का काम करवाएं तो थोड़ा पैसे की न बचत देख करके कुछ अच्छा काम करवाएं। पैसा तो ज़्यादा लगता ही है कुछ इस तरह के काम करवाने में। तो एक बार ही आपका पैसा बर्बाद होगा, बार बार पैसा बर्बाद नहीं होगा। जैसे मैंने गलती की थी, पहले उस तरह का स्टैंड बनवाया, फिर उसको मैंने कटवा करके फिर इस तरह का स्टैंड बनवाया, तो इस तरह में मेरा डबल पैसा खर्चा हुआ दोस्तों, देख सकते हैं। तो मैं कहता हूं कि आप जब भी स्टैंड बनवाइए तो कुछ इस तरह मजबूत बनवाइए। तो देख सकते हैं अपना कुछ इस तरह अच्छा मजबूत स्टैंड बनकर तैयार हुआ दोस्तों, देख सकते हैं। इस पर कोई कमी मेरे को अब नज़र नहीं आ रही है। फिर भी यदि आपको लगता है कुछ कमी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने इस स्टैंड को लाया है अपने घर पर और उसे देख सकते हैं। चलिए मैं आपको इसकी लंबाई चौड़ाई भी बता देता हूं कि अब मैं कितना लंबा चौड़ा इसको बनवाया हूं। तो ये रहा इंची टेप, तो अपन इधर से लगाते हैं इंची टेप और से मैं आपको इसकी चौड़ाई बता देता हूँ कितनी है। तो देख सकते हैं पैंतीस इंच इसकी चौड़ाई है दोस्तों, देख सकते हैं।
पैंतीस इंच आप, मैं इसको चौड़ा बनवाया हूँ दोस्तों, आप अपने हिसाब से थोड़ा इसको और लंबा चौड़ा भी करवा सकते हैं। और इसकी लंबाई भी आपको मैं नाप के बता देता हूँ, देख सकते हैं इसकी लंबाई अपनी अड़तीस इंच है, देख सकते हैं। तो पैंतीस इंच इसकी चौड़ाई है और से अड़तीस इंच इसकी लंबाई है, देख सकते हैं। तो समथिंग तीन फीट के आसपास है दोस्तों। और से इसकी जो मैंने पाइप की लंबाई रखी है वो चवालीस इंची है, देख सकते हैं। तो मैंने उस हिसाब से स्टैंड बनवाया है कि मेरी डिश काफ़ी नीचे डाउन हो सके, क्योंकि मेरे को थ्री ईस्ट सेट करना पड़ता है, जिस कारण मेरी डिश काफ़ी डाउन होती है। तो मैंने उस हिसाब से इस स्टैंड को बनवाया, देख सकते हैं। और ये स्टैंड अच्छा मजबूत बनकर तैयार हुआ दोस्तों, इस पर कोई दिक्कत नहीं। और से ये अपना पुराना स्टैंड का निचला हिस्सा पड़ा हुआ देख सकते हैं, जिस पर मैंने उस पाइप को खोल करके निकलवाया था, बिल्डिंग कटवा करके, देख सकते हैं। तो यदि आप जब भी स्टैंड बनवाइए तो अच्छा मजबूत स्टैंड बनवाइए दोस्तों। और इधर से देख सकते हैं, इधर से मैंने पाइप कटवाया था और से इधर ये बिल्डिंग कटवाई थी, देख सकते हैं। तो यदि आप ये एक बार पैसा फंसाएंगे दोस्तों तो आपको बार बार इस तरह पैसा नहीं फंसाना पड़ेगा, जैसे मेरा दो बार पैसा बर्बाद हुआ इस स्टैंड बनवाने के चक्कर में। तो चलिए अब अपन इस स्टैंड पर रंग पेंट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं रंग पेंट करने के बाद कुछ इस तरह अपना स्टैंड दिख रहा है, बढ़िया नया। तो आप इस तरह स्टैंड बनवा सकते हैं। तो ये देख सकते हैं मैंने इस पर डिश लगा दिया दोस्तों, और से ये अपना सेवन एस्ट पर मैंने डिश सेट किया है। और से अपना स्टैंड में कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल आप जितनी चाहें उतनी डिश नीचे झुका सकते हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। तो यदि आपने वही गलती की है दोस्तों जो गलती मैंने की है, तो आप डिश गिरने से पहले अपने स्टैंड का नीचे वाला हिस्से का साइज बढ़ा लीजिए, क्योंकि अगर डिश यदि आपकी एक बार गिरी तो वो डिश का फोकल पॉइंट आपको दोबारा नहीं मिलेगा। आप चाहे जितनी भी मेहनत कर लें दोस्तों, क्योंकि प्राइम फोकस डिश यदि एक बार गिर जाती है तो उसका फोकल पॉइंट बिगड़ता ही बिगड़ता है, और उसे दोबारा वो कितना भी आप सुधारें उसका फोकल पॉइंट सही नहीं आएगा। तो यदि आप चाहते हैं कि आपकी डिश बराबर काम करती रहे तो आपको भी कम से कम तीन बाई तीन का ही स्टैंड बनवाना पड़ेगा दोस्तों, तभी आपकी डिश बराबर काम करती रहेगी। और से ये देख सकते हैं ये वो फ्रेम है जिससे मैंने बिल्डिंग कटवा करके और इससे पाइप निकलवा के इस पर ज्वाइंट करवाया, देख सकते हैं। तो काफ़ी दोस्तों का भी कमेंट आता है कि उनका फोकल पॉइंट बिगड़ा है। तो भाई मेरे, यदि आपकी प्राइम फोकस डिश एक बार गिर गई है स्टैंड से तो उसका प्राइम फोकस डिश का फोकल सही नहीं आएगा। आप चाहे जितनी भी मेहनत कर लीजिए, आपकी मेहनत ही बर्बाद होना। इससे पहले कि आपकी डिश ख़राब हो, उससे पहले आप इस तरह का स्टैंड बनवा लें तो ज़्यादा सही रहेगा, देख सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। मैं आपके लिए इसी तरह की नई नई जानकारी लाता रहूँगा। तो चलते हैं दोस्तों, फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।